Hello everyone, welcome to our channel. कैसे हो आप लोग? आई होप कि अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। दोस्तों आज फिर से आ गए हूँ कुछ ऐसे tips and tricks लेकर के जिससे देखकर आपके होश उड़ जाएंगे, कहीं कहाँ से हमें पहले क्यों नहीं पता था। इतने आसान और इतने यूजफुल tips आपने पहले शायद नहीं देखे होंगे। तो चलिए देर न करते हुए फिर वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं आज की पहली tips. तो आज की जो अगली tips है फ्रेंड, तो चलिए आज कुछ इंटरेस्टिंग करते हैं और फटाफट से मैं एक रेसिपी शेयर करूँ जिसे आप फटाफट से बना सकते हो। कॉफ़ी बनाना हर किसी को जो है ना नहीं आता है या फिर अच्छी परफेक्ट नहीं बन बन पाती है। आज मैं बहुत ही आसान सा तरीका शेयर कर रही हूँ जिससे आप कॉफ़ी जो है ना फटाफट से बना लोगे और बिल्कुल झाग वाली और बहुत ही ज़्यादा अच्छा बनेगा। तो बहुत ही सिंपल सा आइडिया मैं बता रही हूँ जिसे आप कभी भी कर सकते हो, जब चाहे मिनटों में बना सकते हो। तो आपके पास जो भी कॉफ़ी है ले लीजिए, मेरे पास इस तरीके से डब्बे में है, तो जितनी भी क्वांटिटी में बनाना चाहे आप बना सकते हैं। तो चलिए मैं दो कप के लिए बना रही हूँ। तो यहाँ पे देखिए, जैसे कि आप दो पाउच ले सकते हो, तो यहाँ पे मैंने दो चम्मच के करीब जो है कॉफ़ी ले लिया, ठीक है। बहुत ही आसान है इसे बनाना। अब हम इसमें चीनी जो है ना आप अपने मीठा अनुसार इसमें डाल सकते हो। तो चलिए जितना मीठा आपको पसंद है ना उतना मीठा आप इसमें चीनी को ऐड कर सकते हो, ठीक है। अब देखिए सबसे इजी क्या है इसमें, सबसे इजी है दोस्तों इस तरीके से जो है ना आप इसमें पानी डा-, डाल दीजिए। बिल्कुल नॉर्मल पानी हमने लिया है, ज़्यादा नहीं, बस इसे मेल्ट करने भर हमें पानी चाहिए। और इसे डाल करके जैसे कि नॉर्मल फ़िल्टर में आता है ना वही पानी आपको ले लेना। बस इस तरीके से आपको मैश करना है, यानी कि एक से दो मिनट के लिए आपको इस तरीके से इसे ये करना है, ठीक है। तो चलिए दो मिनट के लिए हम भी इसे इस तरीके से मिक्स कर लें। फ्रेंड्स इसे ज़्यादा देर भी नहीं करना। यहाँ पर देखिए हमने दो मिनट के लिए इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है इस तरीके से। अब चलिए मैं आपको फटाफट से कॉफ़ी बना करके दिखा देती हूँ कितना आसान है इसे बनाना। तो यहाँ पे देखिए हमारी झाग वाली कॉफ़ी बन के बिल्कुल तैयार हो जाएगी फटाफट से मिनटों में। तो इस तरीके से जब बच्चे लोग पढ़ाई कर रहे हो ना तो आप ये बना के देंगे ना, बड़ा ही रिफ्रेश लगता है और फटाफट से ये बन भी जाती है। ये देखिए हमारी झाग वाली कॉफ़ी बन के तैयार हो चुकी है। तो कैसा लगा दोस्तों आपको भी देख के वीडियो मन हो रहा है ना झाग वाली कॉफ़ी पीने का, तो जाइए और बनाइए और इसे एंजॉय कीजिए। कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। होप करती हूँ ये तरीका पसंद आया हो ना तो लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा और जरूर चैनल पे ऐसे ही बने रहिएगा। दोस्तों अगली जो tips है फ्रेंड्स उसके लिए देखिए मैंने एक बाउल में ले लिया है गर्मा गर्म पानी। अब इसको करना क्या है दोस्तों, यहाँ पे देखिए हमने हमारे घर के जितने भी चम्मच है, फोर्क है ना, इन सबको हमें ले लेना है और इस तरीके से हम इसमें डिप कर देंगे। इसके साथ हम थोड़ा सा इस तरीके से एल्युमिनियम फॉइल पेपर भी डाल देंगे। देखिए छोटे छोटे टुकड़े में करके आपको इसे डाल देना है और इसके बाद इसे पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से। तो चलिए हम पाँच मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दे रहे हैं।
तो फ्रेंड्स लगभग पाँच मिनट हो चुके हैं। अब करना क्या है, आपको इस तरीके से सारे चम्मचों को निकाल लीजिए। अब सोच रहे होंगे इस तरीके से डालने से होगा क्या, होता क्या है कि हमारे चम्मच जो है ना रोज़ तो यूज में होता ही है, इससे चम्मच की साइन चली जाती है, डलनेस चली हो जाती है और इसमें जो भी वगैरह स्मेल वगैरह होगा ना वो भी सारे रिमूव हो जाते हैं, ख़त्म हो जाते हैं। इस तरीके से निकाल लीजिए, इसे अच्छे से पोंछ लीजिए। अब ये जो है ना देखिए कितनी अच्छी सी इसमें साइन आ चुकी होती है और ये स्मेल फ्री हो जाती है। तो इस तरीके से कुछ कुछ टाइम पे आप अपने चम्मचों की क्लीनिंग करते रहिए, डीप क्लीनिंग, तो अच्छा होता है और हमारे सारी चीज़ें भी जम्स फ्री रहती है और क्लीन भी रहती है, साइन भी बनी रहती है। होप करती हूँ दोस्तों ये आइडिया आपको पसंद आया हो। अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है देखिए इस तरीके से एप्पल स्लेट। अक्सर जो है ना एप्पल काट खाना हर कोई पसंद नहीं करता, यानी कि बच्चे कर खासकर जब टिफ़िन में देना हो ना तब जो है ना इसे काट के, क्योंकि अंदर में जो इसके बीज होते हैं ना इसे निकालना मुश्किल होता है। चलिए आज मैं बहुत ही आसान सा ट्रिक बता रही हूँ जिससे आप जो है ना बिना काटे एप्पल को बीज को निकाल सकते हो। तो हमने इस तरीके से देखिए इस पिलर ले लिया है आलू छीलने वाले, बस इस तरीके से आपको करना क्या है, इस तरीके से देखिए आर पार के करीब आपको डालना है। ये देखिए इस तरीके से, ठीक है, चारों तरफ घुमा घुमा के आपको ये कर देना है। हमारा एप्पल बिल्कुल क्लीन हो चुका है, ये खाने लायक है, आप कभी कहीं से भी खा सकते हैं। आप आराम से इस तरीके से बच्चों को देंगे ना तो उन्हें कोई झंझट नहीं होगी। देखिए कितने आराम से इस तरीके से जो है ना बीज निकल जाते हैं सारे कच्चे। दोस्तों फाइनली आप देख सकते हो एप्पल के सारे बीज वाले जो बीजे थे ना वो बड़े ही आराम से निकल गए हैं। अब आप इस तरीके से देते हो ना टिफ़िन में या फिर ऐसे भी बच्चों को खाने के लिए तो उन्हें कोई दिक्कत नहीं होती है, बड़े ही आराम से वो एप्पल को काट काट के खा लेंगे। होप करती हूँ ट्रिक आपको पसंद आई हो। पसंद आए दोस्तों तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। तो अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स उस तरीके से देखिए एक बॉटल हमें ले लेना है। इस तरीके से हमने एक बॉटल ले लिया है और इस तरीके से देखिए हमने इसे बीच से कट कर लिया, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, इसके ढक्कन को हटा दीजिए। हमारा बहुत ही अच्छा सा सोल्यूशन यानी कि ऑर्गेनाइजर बनके तैयार हो चुका है। इस तरीके से बॉटल के नीचे इस तरीके से आपको माउथ पार्ट को इस तरीके से पलट के रख देना है। तो दोस्तों आप सोच रहे हैं इस तरीके से हमारा हो क्या गया, ये तो बहुत ही अच्छा सा ऑर्गेनाइजर बन जाता है। तो दोस्तों इसका यूज कैसे करेंगे, जैसे कि देखिए इस तरीके से बर्तन धोते हैं ना तो चम्मच वगैरह धोते हैं ना तो चम्मच जो है गीली रहती है, इसे अलग से रखने के लिए हमें समझ में नहीं आता क्या रखे थे। तो आप इस तरीके से बर्तन धोने के बाद चम्मच को इसमें रख दीजिए। इससे होता क्या है, इसके जितने भी पानी ड्रेन हो जाते हैं ना वो सारे इस तरीके से नीचे चले जाते हैं। हमारा चम्मच जो है इसमें अच्छे से सूख जाती है और ये इसमें आप इस तरीके से ऑर्गेनाइजर की तरह इसे यूज भी कर सकते हो। तो है ना दोस्तों ये कमाल के आइडिया, कैसा लगा जरूर बताइए। बड़े बड़े छन्नी कलछी भी आप इसमें जो है ना सुखा सकते हो, यानी कि स्टोर करके रख सकते हो। आइडिया पसंद आए दोस्तों तो लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स उसके लिए देखिए हमने लिया एक कोल्ड ड्रिंक की बॉटल। कोई भी कोल्ड ड्रिंक का आपको बॉटल ले लेना है। यहाँ पे देखिए मैं छोटी बॉटल ली हूँ और इसमें आधे मैंने लिया। आप इसे बना करके आराम से रख सकते हो, बहुत ज़्यादा दिनों तक यूज कर सकते हो दोस्तों। तो कोल्ड ड्रिंक का कोल्ड ड्रिंक का यूज जो है ना ज़्यादातर आपने पीने में किया होगा, लेकिन आज इसका बहुत ही अच्छा से यूज बताने वाली हूँ।
तो हमने यहाँ पे देखिए कोलगेट बॉटल में देखिए इस तरीके से हमें कोलगेट को डाल देना है। अच्छी खासी मात्रा में डाल दी, यानी कि दो चम्मच के करीब जो है ना अच्छे से हमें इसमें डाल देना है। ये हमारा बहुत ही अच्छा सोल्यूशन बनके तैयार होता है। जैसे ही आप डालेंगे ना, देखिए इसमें अजब सा एक रिएक्शन क्रिएट होता है। तो इसे मिक्स करने के लिए क्या करना है, आपको इस तरीके से इसे सेक करना है, ठीक है। अच्छे से सेक कर लीजिए ताकि कोलगेट जो हमने मिक्स डाला है ना वो अच्छे से कोल्ड कोल्ड ड्रिंक के साथ मिक्स हो जाए। अभी देखिए मिक्स होते ही इसमें इस, इस तरीके से रिएक्शन होता है और ये झाग बनने लगता है। ये देखिए कुछ इस तरीके से, ठीक है। तो ले लेना है एक स्प्रे बॉटल। स्प्रे बॉटल में आप देखिए खोलने से कुछ इस तरीके से हो जाता है, तो आराम से खोलिएगा। ये देखिए मुझे ध्यान नहीं रहा बात करने में, तो इस तरीके से आपको इसे एक स्प्रे बॉटल में पलट लेना है आपको। ये देखिए आप इसका यूज मल्टीपर्पज़ चीज़ों के लिए कर सकते हो। दोस्तों इसका यूज लेंगे हम अपने किचन में, टाइल्स में देखा हुआ खाना बनाने से ना हमारे दीवारों पे जो है ना बहुत सारे तेल के छींटे पड़ जाते हैं और ये गंदे हो जाते हैं। इस तरीके से आप इस सॉल्यूशन बना लीजिए, बस इसे आपको छिड़क देना है। जहाँ पे भी इसकी सफाई करेंगे ना बड़ी ही आराम से इससे सफाई होती है, सारी चिकनाई निकल जाती है। और इससे अच्छी बात है ना, इससे शाइन बहुत ही अच्छी आ जाती है, यानी कि आपको ज़्यादा जो है ना रगड़ने की ज़रूरत ही नहीं है, इतने अच्छे से क्लीन हो जाता है बिल्कुल नया जैसा। बस इस तरह से आपको गीले कपड़े से जो है पोंछते जाना है। ये देखिए कितने अच्छे से चमक आ जाती है। तो इसका सबसे बेस्ट यूज आप इस तरीके से बेसिन में कर सकते हो, क्योंकि बेसिन जो है ना डेली गंदा होते ही रहता है। तो इस सोल्यूशन को बनाए रखिए, बस इसे इस तरीके से छिड़क देना है आपको और एक जूना ले लेना है। इस तरीके से आपको इसे बस रगड़ देना है। देखिएगा और कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी, इतनी अच्छी से क्लीन होती है ना, यकीन नहीं होगा कि इतना सस्ता सोल्यूशन, इतना इजी सोल्यूशन हमें पहले पता ही नहीं था। देखिए कितने अच्छे से ये काम करेगा। साथ में आप इसके बेसिन को भी रगड़ दीजिए इस तरीके से। तो चलिए अब मैं आपको इसे धो करके दिखाती हूँ कि कितने अच्छे से ये चमक जाती है। तो है ना दोस्तों, ये कमाल का आइडिया कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। आइडिया पसंद आया हो दोस्तों तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और हाँ, अगर लास्ट तक देखते हैं ना वीडियो तो पसंद ज़रूर आया होगा। तो ऐसे ही हमें प्यार देते रहिए, आपके लिए अच्छे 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 वीडियो हम बनाते रहेंगे। ये देखिए फाइनली आप देख सकते हो कितने अच्छे से चमक आ चुकी है ना। तो होप करती हूँ तरीका आपको पसंद आया हो। तो तीसरा यूज जो है ना, आप इसे शीशे भी साफ कर सकते हो। इस तरीके से बस आपको छिड़क देना है और इसे किसी भी गीले कपड़े से पोंछ दीजिए, बहुत ही अच्छे से इसकी क्लीनिंग हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड कितने अच्छे से ये क्लीन हो जाती है।